तो हलो दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चैनल अरू टेकनोलोजी तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले कि कैसे आप अपने अधार काड के नंबर से सिर्फ आप अपने किसी भी बैंक का बैलेंस यह कर सकते हैं या तो अपना मिनि स्टेटमेंट भी सब्सक्राइब कर दिजीएगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीश लाइकच बी कर दीजिएगा तो दोस्तों चलिए वीडियो को सुरू करते हैं है तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने गूगल पハハ backdrop कर लेना है 90 तो हम चलिए दोस्तों सर्च कर लेते दो गर गर पाइस्ट मनी करी लोग in करेंगा थे पाइस्टवाले में दीख रहा होगा इससको आप ओपन कर लेना है तो दोस्तो इसमें आपको अपना जो ID पासवर्ड है उसको डाल के लोगईन कर लेना है तो जैसा हिंकि लोग को आपके पास यह ID पासवर्ड नहीं होगा तो प्लीज आप मेरे Comment box में comment करिए आपको हम ID पासवर्ड दिलवार देंगे आप अपना किसी भी बैंक का बैंक बैलेंचे भी कर सकते हैं या उसका पैसा भी निकाल सकते हैं तो दोस्तों चलिए वीडियो को आप लाश्ट तक देखिए आपको बहुत मजाने वाला है चलिए हम लोग इनकर लेते हैं दोस्तों जैसा कि आपके जो मुबाइल नंबर रेइस्टर्ड होगा उस पर आपका OTP भी आगा तो क्या है कि आपको OTP इसमें अपना फिल कर लेना है जैसा कि देख सकते हैं कि मेराएसस मनी का डेस्बोड लॉगिन हो गया है तो इसमें मुझे करना है कि कैसे आपमने बैंक बैलेंस चेक कर सकते हैं अपना मिनी स्टेट्मेंट निकाल सकते हैं कि सीपी बैंक का यहां पर आपको दीख रहा होगा का APS लिखा होगा तो आपको APS पी क्लिक करके इसको open कर लेना है तो चलिए इसको open कर लेते हैं तो दोस्तो जैसा कि यह मेरा open हो गया है APS का तो यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर दिख रहा होगा cash withdrawal तो इसको cash withdrawal पर करके आपको इसमें MinLC statement कर देना है, the many statement क्या होगा कि सब्से पहले आपको ज़ो आपका है इसमें fill कर लेना है तो इसमें आपको डोस्तो जो आपका bank में अधार clock से link हो हो वो अधाभ Should Third number इसमें डाल लेना है ऋपका चलिए हम अधार नमबर इसमिट डाल लेते हैं तो दोस्तों इसमें क्या करना है कि आपका जो भी बैंक से आपका अधार का लिंक हो उस पर आपको स्लेक्ट कर लेना है और दोस्तों जो भी आपके पास डिवाइस हो चाहे मंतरा हो चाहे मुर्फो इस पर आपको सर्च कर लेना है तो द बहुत पहले से साथ लॉगिन था इसलिए नहीं हो रहा है तो चलिए इसको फिर से लॉगिन करके देखते हैं तो दोस्तों जैसा कि आपको यह बताया थे कि इसमें आपको कोई भी नंबर डाल लेना है फिर आपको जो अपना आधार कार्ट का नंबर है वह आपको इसमें फि क्लिक करेंगे तो दोस्तों यह आपका फिंगर जलेगा फिर यह प्रोसेड कर रहा है तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते कि यहां पर मेरा बैलेंस हो गया है पूरा मिनी स्टेटमेंट निकाल दिया है पांटो इसमें क्या दिख रहा है दो और साथ को मैंने एक हजार सीहां पर दिखा दे रहा है तो आप ऐसे किसी भी बैंक का चेक कर सकते हैं जैसे मेरा एक HDFC co इस पर एक करके finger scan करते हैं तो आप देख सकते हैं आप एसे करके किसी भी bank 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 check कर सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जैसे कि मेरा यहाँ पर दिख रहा होगा पंदरसो 13 13 रुपए यहाँ पर आपका not of many statement भी दिखा दे रहा है कि आप कितना transaction किये हैं इसमें तो दोस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा अगर दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो अगर आप से हो सके तो प्लीज सस्क्राइब कर दीजिएगा दोस्तों इस वीडियो के बारे मी साइडी के बारे में आपको कुछ बताना चाहते हैं अगर आप यह दोस्तों अगर आई डी लेना भी चाहते इसमें बहुत सारे फीचर साब